गुरूर ब्रह्म्हा, गुरूर विष्णु, गुरूर देवो महेस्वरा, गुरूर साक्षात प्रम्ब्रह्म्हा, तश्मेशिर गुरुए नामा। ध्यान मूलं गुरू मुर्ति, पोजा मुल्यं गुरू पदं, मंत्र मुल्यं गुरू आक्यं, मोक्ष मुल्यं गुरू कृपा, अखंड मंडला कार्यं, ब्यक्तन्यन चराचरं, तद पदं दर्शितं मेने, तश्मेशिर गुरू ए नामा। आज गुरू पुरू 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 हैं, गुरू पुरू पुरू के आउशर पे, आप शब अपने गुरू का आदर करें, इश्यत करें। और हमारे सास्त्रों में बताया गया है कि गुरू पुर्णिमा का जो दिन होता है, ये होता है, गुरू का और गुरू का जो है शेवा, उनका सम्मान देने के लिए इस समझ जो है कि उनके भग्त यानि शेशियों का होता है। शेशिय अपने गुरू को उपहार दे शकते हैं, उनके दिल में जो है वो दे शकते हैं, क्योंकि एक मात्र, संसार हिंदर गुरू ही आपका इक्षाहरा है, भवशागर से पार कराने वाला गुरू होता है, गुरू को शम्मान देना आपका कारे है, इसलिए कहा गया है कि गुरू सर्वशेष्ट माना गया है, गुरू में अगर आप सब देखना चाहते हैं, तो उसमें ही देखें, प्रम्हा, पिश्नो, महेश, जक्तमा भुवानी, दुर्गा माता, उनसे कभी अलग नहीं मानना कि ये इनसे अलग है, ये गुना कभी नहीं करना, ये पाप कभी नहीं करना, क्योंकि मैंने आप सब को हर एक वीडियो में बताया है, कि गुरू और महादियो में जो भेद करता है, ये दोनों अलग-अलग होते हैं, तो उसे कुत्ते के योनियों में उसे भोगना पड़ता है, क्योंकि उसे वही डंड मिलता है, गुरू कृपाच से जो और कारी करें आपना, इसी में कुछ में बताना चाहूंगा जैसे आप उसे सुने, आज एक बच के एकतिस मिनट पर चंदर कहांडी स्टार्ट होगा रात्री के समयन, चार बच के तीस मिनट तक का रहेगा, तो आपको टाइम मिलता है तीन घंडे का, तीन घंडे में जिस भी इश्ट को आप मानते हो, जिस भी भवान को मानते हो, अगर आप गुरू मुख हैं, तो उस समय आप उस मंत्र का चप करें, जो मंत्र आपके माइंड में चल रहा है, जो भवान आपके माइंड में चल रहा है, इन तीन घंडों में चमतकार होगा, अतियन तो चमतकार हो इतने अध्यान में रखना कि आज हल्दी कुमकुम केशर को पीस कर उसे लिक्विड बना ले अपने राइट हेंड के पंजे पर पूरा लगा किये जहां चंदर गर्ण लगेगा वहाँ पे शादा पेपर होगा अपने पेपर होगा, शादा पेपर पे इससाद छ चाप छोड़ना है चंदर गर्ण जिस गर्ण उससे क्या होगा कि आपकी गर्ण अच्छेतर जितने भी आपके संद्रलन में नहीं है उस दर्मियान में चंदर गर्ण के व masih यह सब हर के लेगी चले जाने वाला यह ग्रहन है एक कारी करना इस कारी से इसे लाव आपको होगा और दूसरी बात जब मैं लाइफ आओंगा उस समय बता दूँगा जो लेका रखना ठीक है और गुरुओं के प्रतियास्था प्यार शम्मान रखें ठीक है जै माता दी जै अरो